Welcome back to ASK classes. लीजिए स्टूडेंट्स, फाइनली कक्षा नौवीं से लेकर के बारहवीं तक के बच्चों के अर्धवार्षिक परीक्षा का टाइम टेबल रिवील हो चुका है। इस बार जो टाइम टेबल आया है ना, एकदम हिलाने वाला टाइम टेबल है। ऐसा लग रहा है कि तुम अर्धवार्षिक नहीं बल्कि वार्षिक परीक्षा देने जाओगे। ऐसा लग रहा है कि सरकार की मंशा ये है कि अर्धवार्षिक अर्धवार्षिक तो नाम मात्र का है, आपको टॉप कराएगा वार्षिक परीक्षा में। आपको पता है पहले आपको पढ़ाया जाएगा फिर आपका पेपर लिया जाएगा। कितनी गजब की बात है ना, मतलब आपको पढ़ाएंगे फिर पेपर लेंगे। तो ऐसे में तो हो सकता है आपके स्कूल के शिक्षक आपको क्वेश्चन ही बता दें कि कौन-कौन से क्वेश्चंस हम देने वाले हैं, आपका प्रश्न पत्र कहाँ से बनेगा, क्या मध्य प्रदेश के सभी जिले का अलग-अलग होगा या फिर एक ही पेपर बनाया जाएगा। इन सब के लिए हम एक अलग से सेपरेट वीडियो लेकर के आएंगे। सो अगर आपको वो वीडियो चाहिए तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना कि हाँ मुझे कुछ ऐसा वीडियोस लेकर के आओ ताकि हमारे पढ़ाई में हेल्प हो सके। इतना ही नहीं, अगर तुमको टाइम टेबल के पीडीएफ को डाउनलोड करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, चेकआउट कीजिए। चलिए फटाफट अब हम सीधे जंप करते हैं अपने टाइम टेबल की तरफ, और बाकी पेपर कहाँ से बनेगा, कैसे बनेगा, कैसे आएगा पेपर, कितने सेटों में आएगा, ये सब हम बाद में डिस्कस करेंगे। देखो सबसे पहले हम देखेंगे कक्षा नौवीं और ग्यारह, नौवीं और दसवीं के बच्चों का टाइम टेबल। आप सबका एग्जाम स्टार्ट हो रहा है नौ तारीख से स्टार्ट, ठीक। पहला पेपर आपका होगा हिंदी का, और टाइमिंग क्या रहेगा, नौ बजे से लेकर के बारह बजे तक। आपको पता है इन नौ से बारह का, बारह के बाद मतलब पेपर देने के बाद आपको पढ़ाया जाएगा। बताओ ऐसा कभी हुआ है क्या? कभी नहीं हुआ। पेपर देने के बाद घर, पेपर देने के बाद घर। और अब ऐसा नहीं है, पेपर दे दोगे फिर तुम पढ़ोगे स्कूल में बैठ के, और देख लो पढ़ाई का टाइमिंग रहेगा साढ़े चार तक, जो तुम्हारे स्कूल का टाइम है। क्या पढ़ाया जाएगा साहब? तो नेक्स्ट पेपर जिस भी विषय का होगा, जैसे समाज विज्ञान का, तो आपको सामाजिक विज्ञान विषय का ज्ञान कराया जाएगा, बताया जाएगा कि पेपर इस प्रकार से आएगा, इस प्रकार से सॉल्व करना, ताकि तुम नेक्स्ट डे अच्छा परफॉर्मेंस कर सको, ठीक। तो इस प्रकार से रहने वाला है, मतलब तुम्हारे Classes भी लगेंगी। अब जरा समझो, पहला पेपर हिंदी का है, दूसरा रहेगा समाज विज्ञान, तीसरा रहेगा अंग्रेजी, चौथा रहेगा संस्कृत और पांचवा रहेगा आपके गणित विषय का, छठवां रहेगा विज्ञान विषय का। इस प्रकार से आप सबका टाइम टेबल ये रहा है आपके सामने। गैप नहीं है, एक भी गैप नहीं है, इसीलिए मन लगा करके अभी से तैयारी चालू कर दो। आगे बढ़ते हैं, ये रहा कक्षा ग्यारहवीं और बारहवीं के बच्चों का टाइम टेबल। नौ तारीख से एग्जाम स्टार्ट है, ठीक है। अब ऐसा है कि आपका शिफ्ट बांट दिया गया है। कक्षा ग्यारहवीं और बारहवीं के बच्चों का एग्जाम दो शिफ्ट में होगा, एक नौ से बारह और दूसरा एक तीस से लेकर के चार तीस तक, ठीक। तो आप लोग का एग्जाम भी नौ से स्टार्ट है। देखो जी, जैसे यहाँ पर अगर मैं सुबह शिफ्ट की बात करूँ तो यहाँ पर मनोविज्ञान का पेपर होगा, और दोपहर शिफ्ट में बात करूं तो आपका हो जाएगा भौतिक शास्त्र, अर्थशास्त्र, एनिमल हस्बेंड्री, ये सब एग्जाम्स कंडक्ट कराए जाएंगे।
ठीक है। नेक्स्ट 10 तारीख को देखो तो 9 बजे से लेकर के 12 बजे तक होगा ड्राइंग का, फिर हिंदी का। तो इस प्रकार से आपका एग्जाम होगा। बाकी मैं तो ये कहता हूँ पीडीएफ को डाउनलोड कर लो, सिंगल क्लिक में, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। बाकी एक अलग से वीडियो चाहिए, आपको जानना है पेपर कहाँ से बनेगा, कैसे बनेगा, अगर हाँ तो कमेंट सेक्शन में लिख देना कि हाँ वीडियोस लेकर के आइए। चलिए मैं वीडियो को करता हूँ। मस्त पढ़िए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye.